बुट मॉर्णिंग स्टूडेंग वर्कम तो अवर इस्पूल चैनल माइब इस वीडियो फॉर्ट तुडेश माइट टॉपिक इस टाइम टाइम जैसे कि मैंने अपनी प्रीवेस वीडियो में आप लोगों को बता रहा था कि टाइम का मतलब क्या होता है समय टाइम को क्या प्रीएम भी होता है और तो सबसे पहले हम आपको बता दें की वंटेट का मतलब एक डिन में कितने गंटे होते हैं 24 शोते हैं ओफ और 12 में क्या हो गया घाएग तो कितना हो गया 24 हो अब यहां पर क्या पूछा गया है दा फर्स्ट पीरिएड इस फ्रॉम 12 मिड्नाइट जो हमारा पहला पीरिएड है वो मिड्नाइट मींस 12 मिड्नाइट मींस होता है आधी रात से मतलब दिन के 12 वो क्लॉक तर इड्नाइट मेरिडियम विफोर मिड्नाइट मतलब आदे दिन से पहले जो होता है वो एंटी मेरिडियम एम का मींस होता है एम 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 ए फॉर एंटी और एम फॉर मेरिडियम मेरिडियम और पी का पी फॉर पोस्ट और एम फॉर मेरिडियम तो एंटी मेरिडियम और पोस्ट मेरिडियम अब यहाँ पर कैसे पता चलेगा कि हमारा एम चल रहा है कि पी एम चल रहा है तो सबसे पहले हमें एक लॉक बनाएंगे यह मैंने लॉक बनाई है इसमें नंबर शो किये अब यह वाला जो नंबर होता है यह 12 तो 12 हार्स में मतलब 12 जो होता है वो होता है अब जो 12 नून से ले गे और रात के उसमें दुरत लेके यही त्वारत का नून ले लेंगे नून ले लेंगे तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा पीम हो जाएगा मतलब दिन के बारा बजे के बाद से रात के बारा बजे तक हमारा क्या होता है और वही रात के बारा बजे से लेके रात के बारा बजे तक हमारा क्या हो जाता है? एम हो जाता है नून and midnight divided the two periods नून और midnight जो होता है फो किटने periods में divide होता है two periods में and therefore belong to neither so we do not write AM और प्य गून with them just noon and midnight आगर जहां पर क्या होगा ना एम लिखा होगा पैम लिखा तो हम कैसे पहचान सकते हैं कि रात और दिन के हम सकते हैं कि हमारा एम हुआ है और प्यम हुआ है यह तो था आपका एम और पियम अब इसी के हम एक्सरसाइज आपको बताएंगे कि एक्सरसाइज फॉर्टीन है अब यहां पर जो छोटी वाली नीडाल वो इस पर गर दी है और इसको हल्का सा ऐसे गर दी है तो यह यहां पर हमारा टाइम शोग आप माल रहा है कि यह हमारा क्या टाइम कर रहा है ट्वल्व अदब बारा बचके तीम मिनट हुआ है इसी तरीके से आपको बस इतना पहचानना है जैसे बी कोस्चन में आपका वन पेस हुई है वन पे छोटी अलिस हुई है और शिक्स पे तो बन थर्टी हुआ है इसी तरीके से आपको करना है तो यह था हमारा एम और पीम और एक्सरसाइस 14 तो सोच स्टुडेंट अगर आपको नहीं समझ में आता है या आप गूगल विट पे सर या मैम के थोख अरचन कर सकते हैं थैंक्यू अल उफ यू